नमस्कार भाइयों, बहनों और दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel junglee medicine में। भारत में अनगिनत वनस्पतियां और पेड़ पौधे पाए जाते हैं, लेकिन कुछ वनस्पतियां और पेड़ पौधे जहरीले माने जाते हैं, इसलिए लोग इनके औषधीय गुणों से अनजान हैं। आपकी जानकारी के लिए हम बता दें कि भारत में पाई जाने वाली किसी भी प्रकार की वनस्पति अनुपयोगी नहीं है। यदि उसका उचित मात्रा में अवशोधन करके ढंग से उपयोग किया जाए तो अमृत तुल्य औषधीय फायदे देती है। तो आज की वनस्पति है अर्क, जिसे आक, अकौआ, मदार, क्षीरपर्णी आदि नाम से जाना पहचाना जाता है। इसके अन्य भाषाओं की नामों की जानकारी के लिए आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए। और इसका वनस्पतिक नाम है कैलोट्रोपिस प्रोसेरा। आप इसको क्या नाम से जानते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इस आक, मदार, अकौआ जिस नाम से भी आप इसको जानते हैं, इसके दूध के फायदे बताएंगे। इसके दूध से क्या-क्या फायदे होते हैं और आप इसके दूध का इस्तेमाल करके किन-किन बीमारियों में उपयोग कर सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी होने वाली है, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। इस पौधे की पहचान कराने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि इस पौधे को हर व्यक्ति ने देखा है। जब इसके पत्तों को तोड़ा जाता है तो काफी सारा दूध निकलने लगता है। इस पौधे की यह खास बात होती है कि गर्मियों की ऋतु में यह खूब फलता फूलता है। जितनी ज्यादा गर्मी पड़ती है उतना ही यह फलने फूलने लगता है। वैसे इस पौधे की कई प्रजातियां पाई जाती हैं, जैसे कि लाल फूल वाली, सफेद फूल वाली और बैंगनी और सफेद फूलों वाली। आप किसी का भी इस्तेमाल करके लाभ ले सकते हैं। किन्हीं क्षेत्रों में सफेद फूल वाले अधिक मिलते हैं और किन्हीं क्षेत्रों में बैंगनी सफेद रंग के फूल वाले मिलते हैं। आयुर्वेदिक मत अनुसार आक का पौधा दस्तावार, वातजन्य कुष्ठ, खुजली, विष, घाव, प्लीहा, बवासीर, कफ ज्वार, उदर रोग और शामक गुण रखता है। आक का दूध कड़वा, गर्म, चिकना, खारा, हल्का, कोढ़ तथा गुल्मनाशक होता है। तो चलिए दोस्तों, अब इस आक के पौधे के दूध के औषधीय फायदे और प्रयोग जानते हैं। उससे पहले आपको मैं एक सावधानी बता देता हूँ। इसका दूध आंखों के लिए बहुत ही हानिकारक होता है। यदि गलती से भी इसका दूध आंखों में चला जाए तो आंखें खराब हो सकती हैं। इसलिए कभी भी उपयोग करने से पहले ध्यानपूर्वक इसका इस्तेमाल करना चाहिए ताकि इसका दूध आंखों में ना जाए। यदि गलती से आंखों में इसका दूध चला भी जाता है तो आप देसी गाय का घी आंखों में तुरंत लगा लें, इससे आंखें खराब होने से बच जाती हैं। तो इसका पहला प्रयोग है सिर दर्द, जुकाम, आधा सीसी का दर्द, बेहोशी आदि को दूर करने के लिए गाय के उपलों की राख में इस मदार के दूध को भिगोकर रखें और उसके बाद उसको छाया में सुखाकर पाउडर बनाकर रख लें। इस पाउडर से छिकनी देने से, यानी कि इस पाउडर को सूंघने से बहुत जोरों से छींकें आने लगती हैं, जिससे मस्तिष्क में जमा हुआ कफ निकल जाता है और व्यक्ति को आराम मिल जाता है। इस प्रयोग को करने के बाद यदि छींकें बंद नहीं होती है तो गाय का घी दो दो बूंद नाक में डाल देने से आराम मिल जाता है। इस प्रयोग को गर्भवती स्त्रियां और छोटे बच्चों को नहीं कराना चाहिए।
इसका अगला प्रयोग है बालों के लिए। यदि सिर में खाज है, खुजली है, जलन है या फिर दर्द होता है, किसी भी प्रकार का सिर में इन्फेक्शन है तो किसी भी तेल में इस आक के दूध को बराबर मात्रा में मिलाकर सिर पर मालिश करने से काफी आराम मिलता है और एक से दो घंटे बाद गुनगुने पानी से सिर को धो लेना चाहिए या फिर इस प्रयोग को नहाने से पहले करना चाहिए। वैसे तो इस आक के पौधे का संपूर्ण भाग औषधीय प्रयोग में लाया जाता है, जिसको यदि हम विस्तार में बताएं तो कई वीडियो बनानी पड़ेगी, लेकिन आप हमारी पुरानी वीडियो को देखकर इसके सारे औषधीय गुण जान सकते हैं। जैसे इसके पके हुए पत्तों को सरसों का तेल लगाकर गर्म करें। गर्म करने के बाद इस पत्तों को पीसकर इसका रस निकाल लें और इस रस को दो दो बूंद कान में टपकाते हैं तो कान का दर्द, कान से मवाद आना या कान की अन्य समस्याएं ठीक हो जाती हैं। चेहरे पर होने वाली झाइयों को दूर करने के लिए आक का दूध किसी चमत्कार से कम नहीं है, लेकिन इसको सावधानी पूर्वक लगाना चाहिए। आक के दूध में गुलाब जल और हरिद्रा दोनों को मिलाकर अच्छे से पीसकर चेहरे पर लेप करें, लेकिन आंखों को बचाते हुए। उसके बाद अच्छे से सूख जाने के बाद गुनगुने पानी से या सादा पानी से चेहरा को धो लें। इससे कुछ दिन लगातार प्रयोग करते रहने से चेहरे की झाइयां, कील मुहासे दूर होने लगते हैं। यदि दांतों में कीड़ा लगा है, दांतों में काफी दर्द हो रहा है, काफी सारी मेडिसिन खाने के बाद भी लाभ नहीं हो रहा है तो इसका दूध आपके लिए फायदेमंद हो सकता है। सबसे पहले आप अपने दांतों को अच्छे से साफ कर लें ब्रश की सहायता से। अब आपको ये करना है कि आपके दूध में थोड़ा सा गाय का घी मिलाना है और दोनों को मिलाकर कीड़ा लगे हुए दांत के ऊपर रख दें या फिर एक छोटी सी रुई की बॉल बनाएं और उसमें उसको अच्छे से भिगाकर दर्द वाले दांत में भर दें या उसके ऊपर रख दें, तो आप देखेंगे कि कुछ ही समय बाद आपका दर्द ठीक हो जाएगा और यदि मसूड़ों में सूजन है तो वह भी उतर जाएगी। इस प्रयोग को सावधानी पूर्वक करना चाहिए ताकि दूध आपके पेट में न जाए, वरना किन्हीं किन्हीं व्यक्तियों को उल्टी हो जाती है। इस आक के फूलों के भी काफी सारे औषधीय फायदे होते हैं। अकौआ के लगभग 50 ग्राम ताजा फूलों को तोड़कर रख लें और इसमें 5 से 10 ग्राम काली मिर्च और बराबर मात्रा में गुड़ मिलाकर अच्छे से घुटाई करके चने के बराबर छोटी छोटी गोलियां बनाकर छाया में सुखाकर रख लें। एक से दो गोली गुनगुने पानी के साथ सुबह शाम देते रहने से सर्दी, जुकाम, खांसी, श्वास नली में जमा हुआ कफ, दमा जैसी समस्याएं दूर होती हैं। इसी प्रकार से इसके पत्तों पर एक परत जमी होती है जो मेल जैसी होती है। इस परत को यदि आप हाथ से रगड़ते हैं तो निकलने लगती है। इस धूल को इकट्ठा करके रख लीजिए और इसमें काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर छोटी-छोटी मूंग के दाने के बराबर गोलियां बनाकर रख लें। इन गोलियों को भी गर्म पानी से लेते रहने से दमा और खांसी ठीक होता है। यदि चलने फिरने के कारण या लंबी यात्रा करने के कारण पैरों में छाले हो जाते हैं तो इस आक के दूध को लगाते हैं तो आपके छाले ठीक हो जाएंगे। पुराने से पुरानी दांत को ठीक करने के लिए इस आक के दूध में बराबर मात्रा में शहद मिलाकर पीड़ित स्थान पर लगा देते हैं तो पुराने से पुराना चर्म रोग भी ठीक हो जाता है। सावधानी रखनी चाहिए कि इसको कटे हुए घाव पर नहीं लगाना है। सभी प्रकार की दांत खाज खुजली दूर करने के लिए इस आक के दूध में नारियल का तेल मिलाकर लगाते हैं तो दांत खाज खुजली ठीक हो जाती है।
सभी प्रकार के चर्म रोगों को दूर करने के लिए आप इसका तेल भी बना सकते हैं। 50 ग्राम सरसों का तेल और 50 ग्राम आक का दूध, इन दोनों को बराबर मात्रा में मिलाकर गर्म करें और जब सारा दूध जल जाए, सिर्फ तेल शेष रह जाए, इस तेल को छान कर रख लें। बस इस तेल को चर्म रोगों पर लगाएं और चर्म रोगों को ठीक करें। तो देखा आपने इस आक के पौधे के दूध के कितने सारे औषधीय फायदे हैं। दोस्तों, यदि आप भी इसका कोई औषधीय गुण जानते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। उम्मीद करते हैं जानकारी आपके लिए लाभकारी रहेगी। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आने वाली सभी वीडियो को देखने के लिए घंटी के आइकन को जरूर दबाइएगा। यदि आपका कोई सवाल या विचार है या किसी वनस्पति के बारे में आप जानकारी चाहते हैं तो नीचे कमेंट करें। फिर मिलेंगे आपको एक नई जानकारी के साथ एक नई वीडियो में। नमस्कार।